श्री गुरु अमर्दाग जी जीवन परिचे श्री गुरु अमर्दाग जी तेज भाज भले क्षेतरी के घर मातर सुलखनी जी के उदर से वेशाफ सुधी 14 सवत 1536 को गाउं बासर के परगना जभाल में पैदा हुए आप जी की शादी श्री मंचा देवी जी के साथ 11 माग सवत 1558 को देवी चन बहिल शत्री के स्पुत्री के साथ हुई आप जी के दो साहिब जादे बाबा मोहन जी और बाबा मोहरी जी तथा दो स्पुत्रियां बीबी दानी जी व भानी जी ने जन लिया आपकी आयू उस समय 61 साल थी, गुरु अंगर देव जी की सेवा में हाजर हुए। श्री गुरु अंगर साहिव जी की पुत्री बीबी अमरो श्री अमरदार जी के भतीजे से विवाहित थी। आपने बीबी अमरो जी को कहा कि पुत्री मुझे अपने पिता गुरु के पास मैं उनके दर्शन करके अपना जीवन सफ़र करना चाहता हूँ। पर अमरदास की कहने लगे कि मैं आपका सिक्ष बनने आया हूँ। आप मुझे उब्देश देकर अपना सिक्ष बनाएं। लंगर के तैयार होते ही आपको लंगर वाले स्थान पर ले गए। अमरदास जी मन ही मन में सोचने लगे मैं तो कभी मास नहीं खाता अगर खा लिया तो प्रान तूट जाएगा लेकिन अगर वापिस कर दिया तो गुरू अपना अनादर समझ कर नाराज हो जाएंगे। हाँ अगर ये गुरू अंतर्यामी है तो अपने आप ही मेरे दिल की बात जान लेगा और लंगरी को मेरे आगे मास रखने को मना कर देगा। ही गुरू धारन करना चाहिए।